फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। आज मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा अगर आपको डॉग बाइट होता है तो आगे का वैक्सीनेशन शेड्यूल कैसे फॉलो करें और जो सीरम है, क्योंकि मेरे पास काफ़ी you know लोगों के फ़ोन आते हैं कि डॉक्टर साहब वो बोल रहे हैं कि सीरम लगाना पड़ेगा जो बहुत महंगा है, तो हमें क्या करना चाहिए। तो मैं आपको ये दोनों जानकारियाँ देना चाहता हूँ आज के वीडियो में। सीरम ह्यूमन रैबिज इम्यूनोग्लोबुलिन होता है, एक पैसिव you know immunity जो हम ट्रांसफ़र करते हैं, आप ये कह सकते हैं कि रेडीमेड एंटीबॉडी है आ, जो आपके बॉडी में ट्रांसफ़र किया जाता है। क्योंकि अगर आपका कोई वैक्सीनेशन हिस्ट्री नहीं है और जिस डॉग ने काटा है उसका कोई वैक्सीनेशन हिस्ट्री नहीं है, ऐसे में क्या होता है कि अगर आपको सिर्फ पोस्ट बाइट रेबीज़ का वैक्सीन लगाया जाए तो जो एंटीबॉडी प्रोड्यूस होता है उसको बनने में सात दिन से ज़्यादा लगता है और तब तक आप रिस्क में आ जाते हैं। तो ऐसे में उस रिस्क से बचने के लिए रेडीमेड एंटीबॉडी आपके बॉडी में इन्फ्यूज़ किया जाता है, जिसको जनरली जहाँ पे डॉग बाइट होता है उसको चारों, उसके चारों ओर लगाया जाता है। आ, कोई ज़रूरी नहीं है कि ये उसी दिन लगाया जाए, विद इन सेवन डेज एक कभी भी लगवा सकते हैं, सात दिन के बाद इसका कोई फ़ायदा नहीं होगा। तो अगर कोई सीरम की बात करते हैं कि सीरम लगवाना आपको ज़रूरी है तो पहला दिन लग जाए तो बहुत अच्छा, लेकिन सात दिन के अंदर आप इसको लगवा लें। थोड़ा महंगा ज़रूर होता है, बट जहाँ पे वैक्सीनेशन की कोई हिस्ट्री नहीं है जिस डॉग ने काटा है तो वहाँ पे आपके लिए ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। यहाँ पे एक दो चीज़ें और ख़ास है। जनरली जो ये एंटीबॉडी लगता है, जो इम्यूनोग्लोबुलिन लगता है, वो ट्वेंटी वन डेज तक आपको प्रोटेक्ट करता है और तब तक जो पोस्ट बाइट वैक्सीनेशन होती है उससे आपके बॉडी में एंटीबॉडी प्रोड्यूस हो जाता है। खास करके डोज सब में, बच्चा हो या बड़ा हो, डोज में सब में एक ही होता है, twenty international unit पर केजी बॉडी वेट, जो जनरली जहाँ पे बाइट है वहाँ पे लगता है, और अगर कुछ बच गया तो वहाँ से डिस्टेंस, वहाँ से दूरी पे कहीं पे डॉक्टर अपने हिसाब से लगाते हैं। यहाँ पे ख़ास ध्यान देने वाली बात यह है कि आपके घर में बच्चा है और उसको सीरम का लगा है, उसको डॉग काटा है और एंटीबॉडी लगा है, तो उसको अगले चार महीने तक कोई भी लाइव वायरस का वैक्सीन नहीं लगेगा किसी भी डिजीज़ का, क्योंकि जो सीरम होता है लाइव वायरस वैक्सीन के अगेंस्ट थोड़ा सा रिएक्ट करता है या उसको कामयाब नहीं होने देता, आप कह सकते हैं। तो ऐसे में कुछ वैक्सीन, जैसे कि अगर मिसल्स का वैक्सीन लग रहा हो आपके बच्चे को और उसको डॉग बाइट हुआ हो, तो चार महीने का गैप जरूर दें मिसल्स के वैक्सीन लगाने में, एक खास चीज़। अब हम आएंगे post bite anti rabies exposure vaccination के बारे में। ये zero day, three day, you know seven day and fourteen days पे लगता है जनरली, आ, आ, किसी को भी आ, पहली बार काटा हो तो। आ, जो इम्यूनो कम्प्रोमाइज्ड होते हैं उसका वैक्सीनेशन शेड्यूल जो होता है वो zero three seven fourteen on twenty eighth day होता है। जिनका इम्यूनिटी डाउन है उनको पाँच वैक्सीन पोस्ट बाइट लगता है। अगर आपको या किसी को भी पहले कभी भी डॉग बाइट हुआ हो और एंटी आपने एंटी रेबीज की वैक्सीन लगवाई हो, चाहे वो प्री हो या पोस्ट एक्सपोजर हो, तो आपको सीरम लगाने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। आपको सिर्फ जीरो डे और थर्ड डे दो post bite anti rabies vaccination लगाने की ज़रूरत है। याद रखें सिर्फ दो। अगर आपको कभी किसी डॉग ने काटा है और आपको ऑलरेडी वैक्सीन लगा है तो सिर्फ आपको दो वैक्सीन लगाने की ज़रूरत है, that is on zero day and second is on third day. आपको सीरम लगाने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है, आप निश्चिंत रहें। तो ये है सीरम के बारे में जानकारी और पोस्ट वैक्सीनेशन शेड्यूल के बारे में जानकारी। Thank you very much friends.